तो इसमें वजन वगेरे नहीं लगता है? नहीं नहीं आपको तकलीफ होती है? अच्छा कोई तकलीफ नहीं है हाथ उन्होंने छोड़ दिया है नमस्कार दोस्तों मैं ओम प्रकास ओसर ये जो मसीन देख रहे हैं ये धान की रोपाई की मसीन है इससे आप चामल के जो पौधे हैं उसकी रोपाई कर सकते हैं और अभी रोपाई का सीजन चल रहा है और इस रोपाई के सीजन पर हम पहुचे हैं मद्य प्रदेश के बाला घाट जीले के कौन सा गाओ है? नया टोला बढ़ गाओ लाँ अच्छा और तासिर कौन सा है? इसमें लगता है और किस तरीके सीजन को चलाते हैं? क्या मेंटेरेंस मांगता है? क्या कौस्टिंग है? इस पर डिटेल बात करें लेकिन उससे पहले कहूंगा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क् अगर यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फालो कर लें आपका क्या नाम है सर मेरे नाम खुमेंदर विसेन अच्छा तो भाई है जी मंजले बाई हैं बड़े भाई है मैस कुमार विसेन इनका नाम खुमेंदर कुमार विसेन मेरा नाम इसे 36 एकड़ के लगबंग होती है टोटल जमीन तिनों भाईयों का मिलाकर उतना होता है ठीक है तो यह जो मसीन है हम देख रहे हैं यह अभी जैसे आप लगा रहे थे इसमें तो एक एकड़ में कितना लगा लेता है एक घंटे में इसकी केपिसिटी साट डिसमील एक आने में आपको अधिकतन लागत लगेगी जब पेट्रोल सस्ता था तब हमने सव रुपए में भी एक एकड़ लगाए और अगर यह लेवर से लगाते हैं तो लेवर से लगाएंगे तो साड़े चार-पांच में पहुंच जाएगा आकड़ा क्या सौ बोल रहा है कि हजार साड़े चार-पांच हजार लेवर से लगाएंगे तो 270 का रेट हो गया है अपने बाला अड़े में लग लग हो गई और इससे लगाते हैं तो 200 रुपए में अच्छा लेवर तो मिलता ही निया मिलता है तो मनमाना रेट लेता है दोजर बाई सात्वा महिना चल रहा है 270 करेट में को सुनने मिल रहा है अब आज बजू किसान लगा रहे हैं उनका तो यह जो लगाता है यह बिलकुल क्वांटिटी वाइस लगाता होगा जैसे इतने लगा गई जी इसमें सेटिंग है अच्छा पॉधे आप कैसे सेटिंग होता यह यह लगा हुआ है यह लाजेस हो गया लाजसे अधीक बड़ा और यह समाल्य चोटा तो अपने को इस वाला रहने कंप लगाना तो नीचे लाएं के तो कंप लगाएगा मिडियाम लगाना है तरड पर भी लगा सकते हैं और नर्शरी सीमीत है तो अपन साथ आठ नाव पर भी ला सकते हैं अच्छा कोई दिकत नहीं कोई दिकत नहीं और उस उधर वाला क्या है यह है पाउधे को कितने गहराई में हमको लगाना है डिप लिखा हुआ है नीचा यह फुल गहराई हो तो इसको उपर लगा देते हैं यह उपर सेट हो गया तो पवधा उपर लगेगा अच्छा कम गहराई में लगेगा कुछ जमीने पत्री ली रहती है तो उसमें उचाई पाउधे को कितने गहराई में लगाना है उसमें सेट कर दो तो अपनी मसिन परिबार नी आएगा इस पैसे मेंचेन करते हैं यह गेप ही लोगों का सस्पेंस बना हुआ है डावट बना हुआ है सबसे पहली बात तो किसान देखते हैं कि इतना पतला लगा यह मसिन नी तो निकल जाता अच्छा इस ने चो लगाए है वो भी दिखा देंगे विजवल बाजु में लगा हुआ तो इसको इसमें अभी कितना कितना हैं कितने अभी हमने इसको रखे हैं सेकंड थर्ड पर हां इसको शेटिंग कैसे करते हैं इसकी सेटिंग मसीन में है यह वाली सेटिंग है यह जो सेटिंग है है यह हो जाती है सेटिंग अच्छा रोकी सेटिंग हो जाती बाकि यह जो बीच वाला फासला है यह मसीन में सेटिंग है मसीन में सेट है अभी हमको ऐसा लगता है कि दूरी बहुत है लेकि नहीं साइंस ने जो बनाया बहुत सो समझ के बनाया और सहीं बन परहा लगाने की मसीन एक बड़ी आदोनिक मसीन से आपान से बुलाई गई है और आदोनिक तकनिक से बनाई गई है ठीक है अब ही हम जरत चला के देखते हैं फिर बाकी बाते साथ में करते रहेंगे कैसे चलू करते हैं इधर पीछे दिखाना हरिस हां जड़ा दिखाए यह न्यूटल हो गया अब इसको हम अभी न्यूटल है यह में कलच हो गया अच्छा यह में कलच अगर नया आदमी कुछ नी समल गा तो पहले कलच दबा मसीन खड़ी कोई दिक्कत नी यह में कलाच है यह हाँ आप यह सा हइड्रोलिक सिऽ्टम बताता हूँ यह अच्छा वह उठा दिया उदर हइड्रोलिक हाँ ह हाथ पूरा हाइड्रोलिक यूपर हगया exist बीनाट कीदर लगा है है अश्छा गितार लंगा यह यहां से लिग जहारुपार ऑफ्छलेट के अश्युपार हाइव किसमें उठता है और यहाँ से टर न करके उठा रहा है, उठाइये तो, यह मशीन उठ गया, ठीक है, मशीन उठ गया यहां से, अब क्या करेगा? मसीन उड़ गया पोजी सन पर आ गया अब क्या करने है अब इसको पिठालना है यह बैठ गया प्लैंटिंग करेंगे अब अच्छा यह देखिए यह नीचे रोपाई होते जा रहा है यह नीचे रोपाई बिल्कुल करम से होते जा रहा है और वो चला रहा है मसीन को यह तो इसमें वजन वगेरे नहीं लखता है नहीं आपको तकलीफ होती है अच्छा कोई तकलीफ नहीं है हाथ उन्होंने छोड़ दिया है यह आप सामने ला रहा है यह सामने का इंजन देखिए यह काम करके अपना दबा रहा है और बहुत सुन्दर मसीन है यह कोई दिक्कत नहीं है तो यह खरीदे कहां से थे यह बाला घाट पाना टेक्ट्रेस एजन्सी तुनके यहां से एजन्सी है इसकी कोई से लिये थे इसका अवाज आएगा ना तो आप लोगों को सुनाई नहीं देगा इसलिए मुझे रोक के पुछना पड़ रहा है फिर चला के दिखाएंगे आपको थोड़ा बंद कीजिए यह चला के आपको और दिखाएंगे और समझाएंगे लेकिन अभी कुछ सवाल है जो मैं पूछ आप लिए था आपने कि बालाखाड से लिए थे कान हा टैक्थश एजनसी अच्छा यह कब लिया था चशे साल पहले今 कह ए सदो लाख रूप्या इसकी कीमत इसकी एल-एक अजयार उपर्श 2 सूटर में बदल अभी तब 16,000 के और आईल वगेर कार्बोदेटा था तो लिया कितने में थे डाई लाख रूपया इसकी कीमत थी लेकिन इस्टेट गवर्णमेंट और सेंट्रल गवर्णमेंट की सबसीडी मिली उस तो एक लाग 6,000 हमने पटाए एक लाग 6,000 मात्र पटाए जी और उसमें एक ला अधिकतां पेट्रोल इसको लगेगा एक लिएक एकर लगाने में 200 रुपय की लागत आती मात्र तो आपका पैसा तो वसूल हो गया हो गया है तो वह सबसीडी सभी किसानों को है कि बड़े किसान चोटे किसान को है चोटे किसान बड़े को भी है लेकिन उसका जो पाउती ह वाली होना तो मिल जाएगी अच्छा चोटे लगवाली पोती हो तो मिल जाएगी ठीक है और इस नाम दिख लिए क्पहते जो आप देख च蒙सीन हम ठीक है और यह मसीन आप देख रहे हैं और बहुत सांदार मसीन है और किसानों के काम की मसीन है बहुत मजबूत है अब प्राब्लम कोई अभी कौन सा रोपाई कर रहे हैं अभी ये मेगा टैन है अच्छा एक सो पंदा दिन की यह है इसकी हाँ मेगा टैन विलाइटी है आच्छा रिसर्च का है यह बीज है अच्छा आप मुझे एक चीज और समझाईए यह जो रोपा लगाते हैं मतलब जैसे हम और नर्सरी के वक्त इसके डिजाइन को देखते हुए क्या किसे साफ से लगाते हैं तो थोड़ा से टेकनिकल रहता है कि पपनी हो ना पॉलिथी अपना उसके साइज करें लोहे का फर्मा आता है फर्मा बोलते हैं जो जो शीडी नूमा होता है पहले पॉलिथी बिच्छा पहग दो लेने से पहले बहतर है कि सबसे अछीन शेयर लेना है तो दाने को एक दीन-एक रात पानी में भेंगा कर रखें यो एक दिन एक रात उसको खुला रखें जैसी वे अंकुर्णाप unfinished चिन में यह कोई और तरीका इस्तिमाल करते हैं कि ओर दो заключ हो कुछ मधशन फैसे ऑन यहीं घटीड करने के सब्सक्राइब लिए तरह तो इस मसीन से पूरी तरीके से संतुष्ट है हाँ 100% किसानों को यह इस्तेमाल में लाने से बिल्कुल मैं कहता हूं किसी के पास अगरेवल प्राबलम है मजदूर की समझ यह मसीन लाइए बिल्कुल आपको सफलता मिले कोई भी टेक्निकल प्राबलम हो मैं अपने नंबर तो मैं आजाओंगा आधी रात को भी काल करूंगा तो मैं अब लेबा लूँ ठीक है तो यह भाई साब है और यह पूरा समझा रहे हैं और इन चीजों की क्या जूरा था इसकी हाँ यह ज़रूरी है यह क्या जो उबर खाबार होता है उसको मेनेज कर देता है अच्छा माल इसी कॉस्टिंग और समझा दीजे किसान भाईयों को इसमें सब्सीडी है अभी तो कीमत बढ़ चुकी इसकी एक लाग साथ हजाद के लगबाग आ रही है यह सब्सीडी मिलती सरकार के उसके मावजुद भी है ठीक है और यह देख रहे हैं इसमें रखते हैं इस पर हां इ चाहूंगा बीच में आपको ही खतम हो जाएगे तिसको सीरे उठाके यहां पर फिंसे डाल दूँगा हां मतलब वो जो लाने वाला रहा है उस टाइम परेट को मैनेज करने के लिए यह करने इदिया गया तरी इसमें कितने लेन वाली आती है इसमें 6 वाली भी आती है यह फोर वाली है यह अच्छा सिक्स वाली ठोड़ी और मांगा हो हम उन्माइंगी है इसमें एक लाक शाड़ तो यह रॉपाई की मसीन आप देख रहे थे उसके बारे में जानकारी देख रहे थे और यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर लें धनिवाद मैं कौन से काओं पताए भिया नया टोला बढ़ गाओं ला अच्छा ब्लाक लाल बदा तसी लाल बदा जिला बाला घाट मत्रेस माध्य प्रदेश से ये वीडियो देख रहे थे भाई साब का हम कवर कर रहे थे वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर लें धन्यवाद में प्रकासा उसर